Hey what is up guys this is Manis and I'm back with a new video और guys बहुत सारे DMs आ रहे थे मेरे पास Instagram पे कि भाई आपने बहुत सारे videos Instagram पे बना दी हैं बट हमें TikTok पे videos चाहिए कि हम TikTok पे ज्यादा likes कैसे ले सकते हैं ज्यादा followers या fans कैसे ले सकते हैं तो आज की इस video में guys मैं आपको एक proper way बताऊंगा पांस साथ ऐसे तरीके बताने वाला हूँ guys यार देखो आप कहीं भी grow करना चाहते तो organically grow करना सबसे best रहता है तो आज की इस video में पांस साथ इतने amazing तरीके बताऊंगा guys जिनको अगर आप follow करेंगे तो I'm sure आप लोग बहुत आगे तक जाएंगे टिक टॉक पे तो अगर आप सचमुष टिक टॉक पे grow करना चाहते हैं तो इस video को continue देख सकते हैं और साथी साथ यार वीडियो को like और चैनल को subscribe ज़रूर कर दें बिकाउज आप लोगों को यहाँ पर ऐसी ही amazing and interesting videos देखने को मिलेंगी so without wasting any time let's get started okay guys so चलो मैं आप लोगो tricks and tips बताता हूँ से पहले मैं आप लोगों से request कर दूँगा कि यार video को ना like करो because मैं जब जब tiptock पे video बनाता हूँ आप लोग यार support बहुत कम करते हो talk पे ज़्यादा followers या fans पा सकते हैं तो उसका तरीका है first of all कि आपको ना अपनी जो video से वो on voice में try करनी मतलब खुद की voice में ज़्यादा ज़्यादा कोशिश करो video बनाने के लिए because जब से add you talk आया है मतलब add you talk है hashtag है और एक अलगी section बना दिया जिसमें आप लोगों को समझा सकते हो जैसे एक YouTube में हम लोग ना ऐसी videos बना रहे हैं लोगों को knowledge videos के लिए तो तब से जो voice वाली video है उसको ज़्यादा promote कर रहा है आप लोग ना मतलब on voice में try करें अब जो second चीज आती कि आप लोग ना अगर on voice अगर video नहीं बनाना चाहते हैं खुद की voice में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप लोगों को best option है comedy videos आप देखो comedy videos बहुत ही ज़्यादा popular होती है बिकोज हर कोई यार आपको हर जगे पता है कि comedy ही king है चाहे YouTube हो चाहे TikTok हो हर कोई यार entertainment पसंद करता है तो आप लोग ना always try करें कि comedy videos जाज जादा बनाए ग्रूप में अपने दोस्तों के साथ बिकोज वो ज़्यादा viral होती है जो हम normal videos बनाते हैं उसके comparison वो videos ज़्यादा viral होती है या फिर आप second option ये ले सकते हैं कि आप लोग suspense की जो videos होती है कि भाई आगे क्या होगा आगे क्या होगा आगे क्या होगा ट्राइ करने कि आप लोग maximum videos डालें TikTok पे देखो भाई TikTok का algorithm कुछ ऐसा है कि जो दिन में 57 वीडियोस डालता है न स्टार्टिंग में उसको ना कोई एक चीज़ अगर video viral होगी तो आपकी सारी चीज़े TikTok पे increase होगी तो आप always try करें guys कि आप जितनी भी वीडियोस बनाएं वो मतलब maximum videos बनाएं अपनी TikTok पे और जो 4 चीज़ आती है guys कि आप लोग always कभी भी trend को ना छोड़ें ये तो ये बात तो YouTube पे भी लाग होती है में बढ़ TikTok पे because यहां पे 15 सेकेंड की एक वीडियो आपके ना लाखों में फैंस लाखों में लाइक्स लाकर दे सकती है आपको TikTok पे जैसे मैं आपको बताता हूं जैसे कल मैंने नोटीस करा था चंद्रयान 2 पे बहुत से लोगों ने बस क्या करी एक footage निकाली टीवी में स से और upload कर जिसमें 2-2 million तक likes गये hearts गये हैं और उनके fans चेक करो तो भाई एक-एक दिनों में उन्हों लाख-लाख fans या followers cross कर दी हैं तो guys आप लोग trend को ना छोड़ें आप लोग उससे related videos बना सकते हैं always try करें कि भाई जो trending में चीजें चल रही हैं उसको आप लोग मतलब ना करें मतलब वो avoid ना करें ठीक है क्योंकि जब भी जब Cricket World Cup चल रहा था तो मैंने TikTok पे Cricket World Cup से related video डाली थी तो मेरी एक वीडियो viral हुई थी जिस पर कहते 400 okay के आसपास hearts बस मेरी वही वीडियो viral हुई थी में TikTok ज़्यादा यूज नहीं करता हूं कभी सभी बस more fresh करने के लिए यूज कर लेता हूं okay so आप लोग ना always try करें कि भाई आप लोगों को trending topics पर video बनानी है और fifth आती कि भाई quality hashtags अब भाई आपको relevant hashtags नहीं यूज करने विकोज आप relevant hashtags यूज करेंगे तो आपकी TikTok वीडियो कहीं और चली जाएगी जिससे related वो वीडियो नहीं है example आप लोग comedy वीडियो बना रहे है TikTok पे तो comedy से related ही आप लोग hashtags यूज करें जितने जादा आप अच्छे hashtags यूज करेंगे उस hashtags पे आपकी जो पोस्ट है या फिर आपके वीडियो है वो रैंक करेगी और रैंक करेगी तो आपको बहुत सारे TikTok followers and hearts मिलने वाले हैं इसके जरि हो गई Instagram की वज़े से तो जो आपकी वीडियो है guys वो आप लोगों को बहुत लोगों तक पहुंचाती है तो always आप लोगों को उसमें hashtags यूज करने maximum से maximum hashtags यूज करने 100 characters यूज कर सकते हो but always ना आप लोगों को 100 characters का यूज करना चाहिए और अब जो हमारा 6th point आता है वो है high quality videos guys मैं बहुत से phones देख रहा हूं यार जिनमें TikTok videos अच्छी quality नहीं बनती बिचारे वो लोग महनत बहुत कर रहे हैं भाई हमारे मेरे कुछ friends लोगें बट उनकी बहुत सारी videos नहीं चल रही है तो उसका reason मैं आपको बताता हूं कि वो लोग क्या कर रहे हैं कि जो उनके mobile की quality ह तो वो है ना बहुत ही काम है तो आपको always यह try करना है कि भाई जैसे कि यार मैंने एक बात notice करी है कि mobile से better है lens जो एक lens आते हैं उनसे अगर आप video बनाएंगे मोबाईल के लिए आता हूं lens तो आपकी video जाज़ादा चलने के chance रहते हैं लोगों को लगता DSLR का quality बढ़ती है त तो वो ना always आपकी video last तक देखते हैं और वो वीडियो अच्छी चलती है as compared to normal mobile के camera के या फिर आप लोगों के पास अगर DSLR available हो तो आप लोग try कर सकते हैं उससे 3-4 वीडियो बनाना और normal mobile से 3-4 वीडियो बनाना आपको पता चल जाएगा कौन से वीडियो जादा चल रही ह तो उससे आप लोग ये करें कि उससे आप लोग उसके साथ वीडियो बना के collab करें सब मिलके आगे grow करें भाई आपकी वीडियो चलेगी आप उसको tag करें उसमें वो आपको tag करेगा ऐसे करके आप साथ में grow कर सकते हैं तो always collab करें अपने दोस्तों के साथ अकेले वीडियो ही ना ट्राइ करें, विकोज अगर आप लोग ग्रो करेंगे तो सभी साथ में ग्रो करेंगे, जो सभी के लिए अच्छा होगा, तो यही कुछ पॉइंट्स थे जिनके जरीए आप लोग टिक टॉक पे बहुत सारे फैंस, फॉलोवर्स and सारी चीजे ग्रो कर सकते हैं, सो होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, श्यार करें, चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, मैं मलता हूँ आप से ऐसी किसी अमेजिंग और इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तक तक लिए स्टेट्यून वेट मनीश वाडियू